हेलो दोस्तों, वेलकम टू डीकोड इंडियन देखे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक SBI related news है उसके बारे में State Bank of India ने Mobile Handheld device को launch किया है अब देखे ये जो Mobile Handheld device को launch किया गया है ये Financial Inclusion को बढ़ावा देने के लिए launch किया गया है किस तरीके से ये Financial Inclusion को बढ़ावा देगा तो अब क्या होगा अब SBI अपने customers को banking services उनके घर पे प्रोवाइड करा पाएगा ये इस device से possible हो पाएगा जैसे कि cash withdrawal, cash deposit तो ये सब जो banking services है ये अब SBI अपने customers के घर पे प्रोवाइड करा पाएगा तो इसी के बारे में आज किस वीडियो में हम डीटेल में बात करने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं देखे सबसे पहले तो हम बहुत बार सुनते हैं कि किसी initiative को launch किया गया है Financial Inclusion को बढ़ावा देने के लिए तो exactly ये Financial Inclusion होता क्या है एकदम साथारन सब्दों में अगर मैं आपको बताऊं तो देखे Financial Inclusion में एक बात को इंशॉर किया जाता है Financial Inclusion में इस चीज को इंशॉर किया जाता है कि जितना सारा भी लोग है Irrespective of their income और their background जितने सारी भी लोग हैं उन सब का access हो basic financial services तक जैसे कि bank accounts, loans, insurance तो जो basic financial services है उस तक access हो सभी लोगों का Irrespective of their income और background यह होता है Financial Inclusion तो यहां पर Financial Inclusion को बढ़ावा देने के लिए ही SBI ने Mobile Handheld Device को लाँच किया है और देखे इससे क्या होगा तो इससे अब SBI के customers के लिए banking services को avail करना और भी ज़्यादा convenient हो जाएगा तो सबसे पहले तुम यह समझ लेते हैं कि यह Mobile Handheld Device होता क्या है देखे अगर हम बात करें in general तो यह जो Mobile Handheld Device है वो एक portable electronic device होता है यहां पर portable का क्या मतलब है यहां पर portable का मतलब है कैसे करके क्या है यह जैसा है अप इस device को कहीं पर भी आसाणी से carry कर सकते है जैसे कि smartphone हो गया smartphones को आप कहीं पर भी आसानी से carry कर सकते है tablets हो गया इसके बात कुछ portable programming console होता है वो आपने देखा होगा हो सकता है कि आपने इस्तिमाल भी कि just होगा इसको आप कहीं पर भी लेकर जा सकते कहीं पर भी आप गेम खेल सकते हैं तो यह सब एक्जामपल है मुवाइल हैं डिवाइस का SBI ने भी यहां पर एक मुवाइल हैं डिवाइस को लॉंच किया है अब हम देखते हैं कि किस तरीके से यह डिवाइस SBI के customers के help करने वाला है तो देखें ये device क्या करेगा ये device SBI के customers के door step पे जो kiosk banking होता है उसको लाने का काम करेगा अब ये जो kiosk banking है इसको customer service point भी कहा जाता है ये होता क्या है तो देखें जो kiosk banking है ये generally established किया जाता है ग्रामीन इलाके में या फिर ऐसे इलाके में जहां पर bank का बहुत ज़्यादा ब्रांच नहीं है जो इलाका बहुत ज़्यादा डेबलप नहीं है तो वहां पर kiosk banking को established किया जाता है ये एक small booth के तरह होता है जहां पर internet connection होता है और यहां पर bank का कोई agent रहता है वह agent क्या करता है वह एजेंट customers को मदद करता है वहां का जो customers है उसको मदद करता है basic bank services को अवेल करने में तो यह होता है kiosk banking अब यहां पर इस जो device को launch किया गया है mobile handheld device को तो यह क्या करेगा यह kiosk banking को customers के doorstep पे directly लाने का काम करेगा यह करेगा और जादा तर जो mainstream banks है सभी सेक्टर में private, public, cooperative सभी सेक्टर में जो mainstream banks है वह अपने लोगों के लिए जो kiosk banking है उसको establish करते हैं बहुत सारे इलागे में तो यहां पर SBI का भी जो kiosk banking है जो SBI ने establish किया हुआ है तो kiosk banking को इस device को जो launch किया गया है तो यह device क्या करेगा kiosk banking को SBI के customers के doorstep पे directly लाने का काम करेगा अब हम यहां पर समझते हैं कि exactly किस तरीके से यह SBI के customers को मदद करने वाला है देखे होगा क्या कि अभी जो customer service point agents है वो बहुत सारे customers को service provide नहीं करा पाते हैं लेकिन अब क्या होगा अब जो इस device को launch किया गया है तो जो customer service point agent है यानि कि जैसे कि मैं आपको बोला था कि जो kiosk banking establish किया जाता है वहाँ पे bank का agent होता है तो ये agent को बहुत जादा flexibility मिलेगा ये अब जहाँ पे भी customers होगा वहाँ पे पहुँच करके उनको banking services provide कर पाएगा अब देखे इस initiative का सबसे जादा benefit वैसे customers को होने वाला है जिन customers को customer service point पहुँचने में काफी challenges का सामना करना पड़ता है जैसे कि माल लीजे कोई वैक्ती है जिसके साथ कुछ health issues है उसको customer service point पहुँचने में बहुत ज्यादा दिक्कत होता है इसके पास senior citizens को दिव्यांग जन्सको तो यह सब जो SBI के customers है इनको बहुत ही ज्यादा अब लाव मिलने वाला है क्यूंकि इस device के जरिये क्या होगा इनको अपने घर पे ही जो banking services है वो मिल जाएगा अब यहां पर किस तरह के banking services को प्रोवाइट किया जाएगा इस device के तुरू तो देखे इ deposit, fund transfer, balance inquiry, mini statement तो यह 5 core banking services है क्या क्या है cash withdrawal, cash deposit, fund transfer, balance inquiry, mini statement तो यह 5 core banking services है जो की initial face में इस device के तुरू प्रोवाइट किया जाएगा SBI के customers को उनके घर पे अब देखे जितना भी SBI का customer service point outlet है तो यह जो पूरा customer service point outlet में transaction होता है तो total transaction का 75% जो transaction है वो related होता है इन 5 core banking services से तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि इन 5 core banking services को initial face में प्रोवाइट किया जाएगा इस device के तुरू लेकिन देखिए SBI यहीं तक नहीं रुखेगा SBI नहीं यहाँ पर क्या कहा है कि यह plan कर रहा है कि आगे चल करके और भी services को इसमें include किया जाएगा और भी कुछ services को इस device के थुरू प्रोवाइट कराया जाएगा customers को उनके घर पे जागर के जैसे कि जो social security schemes में enrollment लेना होता है तो यह service प्रोवाइट किया जाएगा इसके बाद account opening इसके अलावा remittance जहां पे विदेश में पैसा बेजा जाता है अगर कोई relative या फिर किसी का children विदेश में पढ़ाई कर रहा है तो जो पैसा भेजना होता है remittance हो गया card based services हो गया तो यह सब services को भी SBI plan कर रहा है future में include करने का तो यह सारे बात यहां पे लिखा हुआ है अब देखिए अगर हम at last बात करें तो objective क्या है इस initiative का अभी तक तो आपको समझ में आई गया होगा कि इसका objective क्या है देखिए इसका objective है कि society का जितना भी sections है उ को accessible हो खास करके जो unbanked है यानि कि वैसा वैक्ति जिसका bank account नहीं है जो bank से जुरा हुआ नहीं है तो उन लोगों तक banking facilities को accessible बनाना ही इस initiative का उतेश है और देखिए SBI का जो विजन है financial inclusion को ले करके उसको यह फुल्फिल करता है यह initiative तो यह सारा बात इस news से जुरा हुआ था अगर आपको यह video informative लगा होगा देखिए अगर आपको यह video useful लगा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर सकते हैं थैंक्यू फॉर वाचिंग